नमस्कार। वीडियो का थंबनेल और हेडिंग पढ़कर तो आप समझ ही गए होंगे कि यह जो वीडियो है वो gift city की ग्राउंड रिपोर्ट का वीडियो है। इस ग्राउंड रिपोर्ट के बारे में हम आगे बात जरूर करेंगे, लेकिन उसके पहले gift city का और वीडियो का छोटा सा इंट्रोडक्शन मैं आप लोगों को देना चाहता हूं। देखिए, gift city का पहले हम फुल फॉर्म समझ लेते हैं। gift city का मतलब है Gujarat international finance tech city. इसके नाम से ही पता लगता है कि इस gift city के अंदर बहुत सारी छोटी बड़ी कंपनियां जो फाइनेंस से रिलेटेड होंगी, जो सर्विस से रिलेटेड होंगी, वो यहाँ आकर एस्टेब्लिश हो रही हैं। और मैं आपको बता दूं कि इस gift city से बहुत छोटे बड़े नाम जुड़ चुके हैं, जैसे Bank of America, World Trade Center, SBI, Oracle, TCS, बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनियों ने यहाँ पर अपने ऑफिसेस खोल लिए हैं और इनके अलावा लगभग 200 से ज़्यादा यूनिट यहाँ पे ऑपरेशनल लेवल पे आज काम कर रही हैं। तो ये gift city के बारे में बहुत अच्छी बात है और इससे पता लगता है कि gift city प्रोजेक्ट पूरी तरह से सक्सेसफुल प्रोजेक्ट है। तो अब हम बात करते हैं कि इस वीडियो में आप आगे क्या देखेंगे। देखिए, मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में आप लेटेस्ट फ्रेश ग्राउंड रिपोर्ट तो देखोगे ही, उसके साथ साथ प्रीवियस ग्राउंड रिपोर्ट से आप कंपैरिजन भी देखोगे, जिससे आप लोगों को पता लग सके कि gift city में कितना इंप्रूवमेंट हुआ है या फिर किस गति के साथ gift city डेवलप हो रही है। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं, गुजरात में एक और स्मार्ट सिटी बनकर तैयार हो रही है जिसका नाम है dholera smart city. उसके बारे में भी मैं वीडियोस अपलोड करता हूं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि पहले इस वीडियो को पूरा देखिए और फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाकर धोलेरा के बारे में भी वीडियो देखिए, वो वीडियो भी आपको खूब पसंद आएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के बढ़ते हैं आगे। मेरा नाम है पंकज और आप देख रहे हैं Indian youth. महाराष्ट्र के टॉप एडुकेटर आपकी हेल्प के लिए Unacademy में एक साथ तैयार हैं। Mathematics, social science, science, English, Hindi और मराठी जैसे सब्जेक्ट से जुड़ा कोई भी डाउट हो, सारे डाउट आप घर बैठे दूर कर सकते हैं। Unacademy में महाराष्ट्र के बोर्ड के लिए सारे सब्जेक्ट के लिए स्पेशल बैचेस में आपको कंप्लीट सिलेबस के साथ साथ important questions, doubt solving sessions, notes और स्मार्ट स्ट्रेटजीज सिखाई जाती हैं, जिससे एग्जाम आसानी से क्रैक हो जाए। तो देर किस बात की, अभी फ़ोन उठाइए और FREE LIVE session attend कीजिए। अगर लाइव सेशन आपको पसंद आता है तो इन सारी सर्विसेज को Unlock करने के लिए आप मेरा referral code Indian youth code use कीजिए, इससे आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलेगा। इससे रिलेटेड सारे लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे।
gift city मोदी जी के ड्रीम प्रोजेक्ट्स में से एक प्रोजेक्ट है। gift city की परिकल्पना मोदी जी ने 2007 में की थी। अगर हम भारत के gift city का कंपैरिजन दुनिया में उपस्थित gift city जैसे शहरों से करें तो पेरिस का एले डिफेंस, टोक्यो का शिनजुकू, लंदन का डॉकयार्ड, पुडोंग का लुइजाजुई, ये सारे ऐसे शहर हैं जो दुनिया में काफी ज्यादा फेमस हैं। लेकिन खुशी की बात यह है कि ये सारे फेमस शहर भारत की gift city से कई मायनों में बहुत पीछे हैं। फिलहाल हम आगे बढ़ रहे हैं। आप देख सकते हैं gift city के अंदर हम प्रवेश कर चुके हैं। मैं आपको बता दूं कि पिछली ग्राउंड रिपोर्ट मैंने आपको 2020 में दिखाई थी और यह है 2021 की सबसे लेटेस्ट और सबसे फ्रेश ग्राउंड रिपोर्ट है जो कि 10 जनवरी 2021 को शूट की गई है। इस ग्राउंड रिपोर्ट में मैं आपको पिछली ग्राउंड रिपोर्ट से कंपेरिजन दिखाऊंगा, जिससे आसानी से आप समझ सकें कि कितना gift city के अंदर काम हुआ है और किस गति के साथ यह डेवलप हो रही है। आपकी जानकारी के लिए मैं यह भी बता देता हूँ कि gift city 3 फेजेस में बनकर तैयार हो रही है। इसका पहला फेज पूरी तरह से बनकर तैयार है और अभी दूसरे फेज में काम चल रहा है जो कि जल्दी बनकर तैयार हो जाएगा। हमने यहाँ से यूटर्न ले लिया है क्योंकि पिछली बार भी हम इसी रास्ते से गए थे और अगर हमें कंपेरिजन अच्छे से करना है तो हमें सेम रूट से जाना पड़ेगा जिस रूट से हम पिछली बार गए थे। फिलहाल हम आगे बढ़ रहे हैं। आप देख सकते हैं हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे एक बिल्डिंग है काफ़ी खूबसूरत बिल्डिंग है। इस बिल्डिंग का नाम है GIC club building. और जब हम आगे बढ़ेंगे तो इससे ऊंची ऊंची बिल्डिंगें हमें देखने को मिलेंगी, इससे खूबसूरत खूबसूरत बिल्डिंगें आपको देखने को मिलेंगी। हम आगे बढ़ रहे हैं, आप देख सकते हैं gift city के अंदर काफ़ी सारी हरियाली आपको देखने को मिलेगी और यह gift city की सबसे अच्छी बात है। फिलहाल मैं आपको बता दूं, इस बिल्डिंग के अंदर एक स्कूल है जो कि जमुनाबाई नर्सरी स्कूल के नाम से जाना जाता है और यह काफ़ी फेमस स्कूल है। पिछली बार जब हमने इस एरिया को और इस स्कूल को कवर किया था तो यह स्कूल ऑपरेशनल लेवल पर काम नहीं कर रहा था। फिलहाल आप देख सकते हैं काफ़ी सारी बसें, काफ़ी सारी गाड़ियाँ यहाँ पे खड़ी हैं, मतलब यह स्कूल ऑपरेशनल लेवल पे काम कर रहा है। इस स्कूल के पास अच्छे खासे पेड़ पौधे लगे हुए हैं, मतलब हरियाली काफ़ी अच्छी है और यह हरियाली केवल इस स्कूल के पास ही नहीं, आपको पूरे gift city में देखने को मिलेगी। जो चीज़ मैं बार बार आपको बता रहा हूँ कि gift city के अंदर पर्यावरण को काफ़ी अच्छे से बैलेंस करके रखा गया है, जिससे कि यहाँ पर काम कर रहे लोग और यहाँ पर रह रहे लोगों को अच्छा फील हो, अच्छा अनुभव हो। यही एक खास बात होती है इस स्मार्ट सिटी की, क्योंकि स्मार्ट सिटी के अंदर पर्यावरण मतलब कि नेचर और टेक्नोलॉजी दोनों को पैरेलल में साथ रख के ही डेवलपमेंट का काम किया जाता है। आप सामने देखिए व्हाइट कलर की बिल्डिंग दिख रही है, पिछली बार भी मैंने आपको यह बिल्डिंग दिखाई थी। जानकारी के लिए बता दूं कि यह टीयर 4 डेटा सेंटर की बिल्डिंग है। कंपैरिजन अगर आप करेंगे तो ज़्यादा आपको कंपैरिजन में डिफरेंसेस नहीं मिलेंगे, क्योंकि पिछली बार भी यह बिल्डिंग पूरी तरह से बनके तैयार थी। तो जैसा कि हम बात कर रहे थे कि gift city के अंदर नेचर को ध्यान में रखकर डेवलपमेंट चल रहा है, तो ये बहुत अच्छी बात है और मुझे लगता है gift city से दुनिया को सीखना चाहिए और भारत के अलग अलग राज्यों को, अलग अलग शहरों को सीखना चाहिए कि कैसे पर्यावरण को साथ में रखकर टेक्नोलॉजी का उपयोग करके एक शहर को बनाया जा सकता है। फिलहाल आप जो सामने गोलाकार बिल्डिंग देख रहे हैं, यह जो बिल्डिंग है वो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की बिल्डिंग का हिस्सा है और सामने आप जो बिल्डिंग देख रहे हैं प्रीस्टेज ग्रुप की बिल्डिंग है। इस बिल्डिंग के एरिया की बात करें तो इसका एरिया लगभग 0.3 मिलियन स्क्वायर फीट का होगा। उसके बगल में एक गोलाकार बिल्डिंग जो है वो डिस्ट्रिक्ट कूलिंग बिल्डिंग होगी। डिस्ट्रिक्ट कूलिंग बिल्डिंग का मतलब यह है कि gift city के अंदर आपको अलग अलग केबिन, अलग अलग ऑफिसों के अंदर एसी देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि एक ही बिल्डिंग के जरिए पूरे gift city को ठंडा रखा जाएगा, उसके एनवायरनमेंट को बैलेंस करके रखा जाएगा। और मुझे लगता है यह gift city की काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट कूलिंग सिस्टम की मदद से आपका पैसा तो बचेगा, आपका समय भी बचेगा, उसके साथ साथ आप पर्यावरण भी बचा पाएंगे। जी हाँ, पर्यावरण को अगर बैलेंस करना है तो क्योंकि gift city के अंदर 110 से ज़्यादा टावर रहेंगे, अगर हर एक टावर में हर एक ऑफिस में एसी लगेगा तो आप समझिए कि पर्यावरण को कितना ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो ये बहुत अच्छी बात है, डिस्ट्रिक्ट कूलिंग सिस्टम अगर बना है इससे पर्यावरण बैलेंस में रहेगा। फिलहाल आप जो बिल्डिंग देख रहे हैं राइट हैंड साइड में, ये ग्रांड मर्क्यूर होटल की बिल्डिंग है। मैं आपको बता दूं, ग्रांड मर्क्यूर होटल एक वर्ल्ड वाइड होटल चेन है और उसने अगर gift city के अंदर अपनी होटल की एक फ्रेंचाइजी खोली है तो ये वास्तव में बहुत अच्छी बात है। इससे पता लगता है कि gift city में केवल भारत से ही नहीं, दुनिया के अलग अलग देशों से भी निवेश आ रहा है। फिलहाल हम जैसे ही आगे बढ़ रहे हैं, आप देख सकते हैं सामने जो बिल्डिंग है ये गिफ्ट 1 और गिफ्ट 2 टावर है। इन दोनों टावरों की जो एरिया की अगर हम बात करें तो दोनों का एरिया लगभग 0.6 मिलियन स्क्वायर फीट का होगा और दोनों टावरों में बेसमेंट प्लस 28 फ्लोर होंगे। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये गिफ्ट 1 और गिफ्ट 2 टावर गुजरात की सबसे ऊंची बिल्डिंग्स हैं जो कि gift city में पूरी तरह से बनके तैयार हो चुकी हैं। इन बिल्डिंग्स के अंदर आपको 12-12 लिफ्ट देखने को मिलेंगी। जो लिफ्ट और जो फैसिलिटीज़ यहाँ पे मिलेंगी वो वर्ल्ड लेवल की, वर्ल्ड क्लास की होंगी। तो ये काफ़ी अच्छी और काफ़ी खुशी की बात है कि अब हमारे देश में भी ऐसी चीज़ें हम देख रहे हैं जो पहले हम सिर्फ टीवीओं में देखते थे। इसके सामने की जो बिल्डिंग है आप देख सकते हैं, यह जो बिल्डिंग है वो ब्रिगेड इंटरनेशनल फाइनेंस सेंटर है। हम जहाँ पर चल रहे हैं उससे थोड़ी ऊंचाई पर आप देख सकते हैं कितनी सारी गाड़ियाँ, कितनी सारी कार खड़ी हैं।
सिक्योरिटी गार्ड भी खड़े हैं। एक बात तो तय है, इन गाड़ियों को देखकर आप समझ सकते हैं कि gift city अब पूरी तरह से ऑपरेशनल है। तो जिन लोगों के मन में डाउट रहता है कि gift city का फेज़ 1 अभी ऑपरेशनल नहीं हुआ है, तो अब शायद उनके वो डाउट क्लियर हो गए होंगे। सामने आप जो एक बिल्डिंग देख रहे हैं वो हीरानंदानी सिग्नेचर की बिल्डिंग है। तो ऐसी खूब सारी बिल्डिंगें आपको पूरे gift city के अंदर देखने को मिलेंगी। आप देखिए, हम जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं हमें बिल्डिंगें भी देखने को मिल रही हैं, उसके साथ साथ पेड़ भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। जो चीज़ मैं बार बार बोल रहा हूँ कि gift city के अंदर हरियाली की कोई कमी नहीं है। तो जो लोग यहाँ पे रहेंगे, जो लोग यहाँ पे काम करेंगे, तो आप समझ सकते हैं वो कितने अच्छे एनवायरनमेंट में काम करेंगे या फिर कितने अच्छे एनवायरनमेंट में रहेंगे। फिलहाल आप जो सामने ब्लू कलर की बिल्डिंग देख रहे हैं ये ATS सेवी टावर है। इसके अगर हम एरिया की बात करें तो इसका एरिया 0.4 मिलियन स्क्वायर फीट का होगा और यह बिल्डिंग भी गिफ्ट 1 और गिफ्ट 2 टावर जैसी ही ऊंची है। तो ये खूबसूरती के साथ इस सारी बिल्डिंगों को बनाया जा रहा है, काफ़ी अच्छा लुक दिया जा रहा है। तो अगर आप जब भी गुजरात आएँ तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप gift city ज़रूर घूमें। और gift city एक ऐसा लुक देती है जैसे हम अब्रॉड में हों, हमें ऐसा फील कराती है जैसे हम किसी फॉरेन की कंट्री में घूम रहे हों। अगर आपको यकीन नहीं आता है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप आइए और खुद से यह फील कीजिए, तब शायद आपको समझ में आएगा। आपकी जानकारी के लिए बताता हूँ कि gift city की तरह ही dholera smart city भी डेवलप हो रही है, जो कि अहमदाबाद से लगभग 110 किलोमीटर की दूरी पर बनकर तैयार हो रही है। गुजरात के जो नए दो शहर हैं ये गुजरात के साथ साथ भारत के विकास में भी चार चांद लगाएंगे। फिलहाल हम आगे बढ़ रहे हैं, आप आगे देख सकते हैं कि ऊंची ऊंची बिल्डिंगें हमें अभी भी देखने को मिल रही हैं। और ये जो सामने आप बिल्डिंग देख रहे हैं अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग है। ये जो बिल्डिंग रहेगी वो SBI की बिल्डिंग रहेगी। आप फ्यूचर इमेज भी इस बिल्डिंग का देख सकते हैं और आप समझ सकते हैं कि कितनी खूबसूरत रहेगी ये बिल्डिंग जब पूरी तरह से बनके तैयार हो जाएगी। आपको बता दूं कि SBI ने यहाँ पर लगभग 200 से 300 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट किया है। SBI का कमर्शियल बिल्डिंग के साथ साथ यहाँ पर रेसिडेंशियल बिल्डिंग भी बनेगी। अगर हम बात करें इस पूरी SBI building के एरिया की, तो इसका जो एरिया रहेगा वो लगभग 0.2 मिलियन स्क्वायर फीट का रहेगा। ये जो बिल्डिंग है इसके अंदर अहमदाबाद के लोकल का SBI का हेडक्वार्टर होगा। फिलहाल हम आगे बढ़ रहे हैं, आप देख सकते हैं आगे जो बिल्डिंग आप देख रहे हैं, एक जो सामने बिल्डिंग बन के तैयार हो रही है काफ़ी ऊंची बिल्डिंग है। हम नज़दीक से जाके देखते हैं कि इस बिल्डिंग में कितना काम हुआ है और ये बिल्डिंग किस चीज़ की होगी। वहीं पर शायद कहीं पर रिटर्न में होगा तो मैं आपको दिखा सकता हूँ। फिलहाल आप देखिए ये वही होटल है ग्रांड मर्क्योर। हमने यूटर्न लिया इसलिए फिर से हम इस होटल को देख पा रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि पूरे gift city के अंदर लगभग 15 से 20 ऐसी बिल्डिंगें हैं जो पूरी तरह से बनके तैयार हैं, ऑपरेशनल लेवल पर काम कर रही हैं, और 8 से 10 ऐसी बिल्डिंग है जो अंडर कंस्ट्रक्शन है। ये जो बिल्डिंग है वो BSE tower है, मतलब कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज टावर। ये जब BSE tower पूरी तरह से बनकर तैयार हो जाएगा तो आप समझ सकते हैं कि यह बिल्डिंग कितनी खूबसूरत लगेगी और इस बिल्डिंग की वजह से आसपास का एनवायरनमेंट भी कितना खूबसूरत हो जाएगा। इसकी फ्यूचर इमेज आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे तो आपको समझ में आ रहा होगा कि यह फ्यूचर में कितनी खूबसूरत लगेगी। फिलहाल आप देखिए इस पर अभी कांच का काम चल रहा है, कांच फिट किया जा रहा है और अच्छी तरीके से इस पूरे बिल्डिंग को तैयार किया जा रहा है। मैं आपको अच्छे से एक बार इसका काम दिखा देता हूँ। आप देखिए हर बिल्डिंग के सामने आपको पेड़ पौधे देखने को मिलेंगे और हर बिल्डिंग में काफ़ी अच्छी, काफ़ी तेज़ गति के साथ काम चल रहा है। पिछली बार जब हम यहाँ पे आए थे तो इस गति के साथ इसमें काम चालू नहीं था। इस पूरे BSE tower के लगभग 2 से 3 फ्लोर ही बनके तैयार थे, लेकिन अभी आप देख सकते हैं कि कितनी ऊंचाई तक यह बिल्डिंग बनके तैयार हो गई है। अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे अभी जो आप सामने बिल्डिंग देख रहे हैं डिस्ट्रिक्ट कूलिंग सिस्टम की ही बिल्डिंग है। हमने अभी उस रूट से उसको कवर किया था तो आप सामने से उस बिल्डिंग को देख रहे थे, लेकिन अभी फिलहाल पीछे से उस बिल्डिंग का आप लोग देख रहे हो।
अब धीरे धीरे हम आगे बढ़ रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि gift city पूरी तरह से ऑपरेशनल है। अभी यहाँ पर लगभग 200 से 300 यूनिट ऑपरेशनल लेवल पे काम कर रही है। लगभग 12 से 15 हज़ार एम्प्लॉयज़ यहाँ पे काम कर रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि gift city वास्तव में सक्सेसफुल प्रोजेक्ट है और अभी इसके फेज़ 2 का काम चालू है और यह जल्दी से जल्दी बनके तैयार हो जाएगा, क्योंकि इस gift city का काम काफ़ी तेज़ गति से आगे बढ़ रहा है। फिलहाल आप देखिए, ये जो है वो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की बिल्डिंग है और इस बिल्डिंग में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर एक वर्ल्ड का जाना माना नाम, शायद इसको मुझे आपको इंट्रोडक्शन देने की ज़रूरत नहीं है, आप शायद जानते होंगे कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर अपने आप में बहुत बड़ा नाम है। आप देखिए, आप देखेंगे जितनी ऊंचाई तक आपकी आंखें जा रही होंगी उतनी ऊंची ये बिल्डिंग है। इस बिल्डिंग के अगर हम एरिया की बात करें तो इस बिल्डिंग का एरिया 1.04 मिलियन स्क्वायर फीट का होगा और काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है। आप देखिए आसपास का कितना अच्छा एनवायरनमेंट है। तो मुझे लगता है इस ग्राउंड रिपोर्ट को देखकर आपको समझ में आ गया होगा कि gift city काफ़ी तेज़ी के साथ डेवलप हो रही है और जल्दी से जल्दी ये बनके तैयार भी हो जाएगी। तो ये थी हमारी आज की ग्राउंड रिपोर्ट। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि यह ग्राउंड रिपोर्ट आपको कैसी लगी।
उम्मीद है कि इस वीडियो को आपने आखिर तक देखा होगा और इस वीडियो को देखने के बाद gift city के बारे में अच्छी खासी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिल चुकी होगी। तो अगर यह ग्राउंड रिपोर्ट आपको पसंद आई तो इसको लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जान सकें कि हमारे भारत में भी ऐसे शहर बन रहे हैं जो विदेशों को टक्कर दे सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप हमें फेसबुक पर सुन रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे इस फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, हमें फॉलो कीजिए। और अगर आप हमें यूट्यूब पर सुन रहे हैं तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, जिससे फ्यूचर में हम कोई भी ऐसा वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।